तो गाइज आ गाए हम लोग अपना एक नया डबा लेकर के और यह कोई अन्बॉक्सिंग नहीं है यह मेरे फ्रेंड ने मुझे भेजा है भार से तो इसको अपन डायरेक्ट इसी के बॉक्स से खोलेंगे ना करके किसी एमेजोन या फ्लिपकार्ट या किसी ऑनलाइन वेबसा यह बॉक्स पर वैसे फिलिप्स लिखा हुआ है बट मेरे को बड़ा डाउट है कि यह फिलिप्स ओरिजिनल नहीं है यह मार्केट का है तो फिर भी देखते हैं क्वालिटी कैसी है तो तो यह है बड़ा चोट आसा एक यूएसबी पॉइंट वाला सी एफल काइंड ऑफ बल्प जो रात को कभी अगर आपकी बिजली चले जाए घर की आपका इन्वेटर डाउन हो जाए और आपको इंस्टेंट थोड़ा सा लाइट का रिक्वायर्मेंट है कहीं आप जंगल स जरुरत है तो यह आपका थोड़ा बहुत काम वहां पर कर सकता है इसको अभी जला के भी देखते हैं कि यह कैसा है करके तो चलिए देखते हैं अब इसको जला के इसको पूरा लाइट आफ करके भी जला के देखेंगे और लाइट के साथ भी जला के देखेंगे तो गाइस यह हमारा oneplus का एक दूसरा model दूसरा mobile है इस फोन के अलावा तो इसके इसके c type port में हम otg connect कर लेते हैं और otg connect करने के बाद यह वाला जो bulb है यह इसमें डाल के देखते हैं कैसा light इसका आता है तो यह यह जल गया तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी क्योंकि भाहर का light यह मतलब जो रूम का light है वो चालू है इसलिए इसका light उत्ता समझ में नहीं आ रहा है बट एक बार इसको बंद करके देखते हैं कि अब उसके बाद पूरा रूम में जब अंधेरा होता है तब light कैसा आता है अगर आप कहीं आउटडोर में फज गया है या कोई सफारी करने गया है तब आप इसको यूज में ले सकते हैं इसके लिए कोई इलेक्टरिसिटी का भी रिक्वाइर्मेंट नहीं नॉर्मल ओटीजी केबल से यह कनेक्ट हो जाता है और मोबाइल में आप इसको ऐसे लटका के ऐसे कुछ भी देख सकते हैं वैसे बारिश का टाइम है तो थोड़ा light होना बहुत ज़रूरी है दर्वाइस स्नेक्स और बा प्राइज यह टाइनी सा लाइट था जो कि हम लोगों ने रिव्यू कर लिया है अब मैं आपको बता रहा हूं कि इसका जो प्राइज है अगर आप ऑनलाइन वेब्साइट पर चेक करेंगे तो लगबग 200-500 रुपए आएगा बट नियरेस्ट मोबाइल मार्केट ऐसे सरी लाइन ना लेकर आपको आफ लाइन ही लेना चाहिए और यह ब्रैंड पर मच जाहिए मुझे नहीं लगता यह फिलिप्स का ओरिजिनल है करके तो ठीक है अब मिलते हैं अगले वीडियो में चलिए बाए बाए